हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul सेंटर में स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बताने वाला हूँ, ठीक है ना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या क्या बताने वाला हूँ ये भी ध्यान से सुन लेना। ये वन शॉट वीडियो रहेगा और इसके बाद शायद आपको वीडियो फिर ना मिल पाए, ये किसका वीडियो ना मिल पाए, ध्यान से सुनिएगा किसका नहीं मिल रहा कि ये चैप्टर का फिर से बताऊं, ऐसा नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे ये इंपॉर्टेंट है, अब फिर इसके बाद भी अब ख़त्म हो जाएगा, ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ख़त्म करूँगा फिर ये शुरू करूँगा, ऐसा नहीं होगा, फिर पूरे बुक का इंपॉर्टेंट लेकर आऊँगा, ठीक है, समझ आया ना। तो आज क्या है, हैलोएल्केन तथा हैलोएरिन, यानी कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का अध्याय वन है। ध्यान समझिएगा, अध्याय वन है हैलोएल्केन तथा हैलोएरिन के। और इसके पहले जो मैं क्वेश्चन का सोल्यूशन बताने जा रहा हूँ, क्वेश्चन के साथ साथ में उसका मैं क्वेश्चन बता चुका था एक बार आप सबको, मैं फिर से लाया हूँ क्या क्वेश्चन विथ solution, यानी कि उसके साथ साथ में solution रहेगा। तब की बार ऐसा नहीं था, सिर्फ क्वेश्चन बताया था। क्या क्या रहेगा, बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा, अति लघु उत्तरीय प्रश्न रहेगा, लघु उत्तरीय प्रश्न रहेगा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। अगर ये आप पूरा वीडियो एंड तक देख लेते हैं तो मैं हंड्रेड परसेंट ये श्योर हूँ कि चार नंबर आपका कोई काट नहीं सकता। अब देखिए क्या क्या रहेगा, बहुविकल्पी दो रहेंगे, अति लघु उत्तरीय दो रहेंगे और लघु उत्तरीय इसी प्रकार से रहेंगे जैसे मैं बता रहा हूँ, यानी कि ये भी दो रहेगा, लघुत्तरीय भी, लेकिन दीर्घोत्तरीय आपका एक क्वेश्चन रहेगा, लास्ट वाला क्वेश्चन एक ही दिया हूँ, ठीक है। यानी कि अगर आप देखें तो सात क्वेश्चन टोटल रहेंगे, एक बड़ा वाला और छोटे छोटे थोड़े हैं, ठीक है। तो बहुविकल्पी से दो उठाया हूँ, अति लघुत्तरीय से और लघुत्तरीय से दो और दीर्घोत्तरीय से एक क्वेश्चन। चार नंबर का आता है, चार नंबर आज आपका हंड्रेड परसेंट पक्का हो जाएगा। सिर्फ आपको क्या करना है, लास्ट तक देखना है, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पर है, थोड़ा मैं ऊपर कर दूँ इसको, तब आपको देखिए बहुविकल्पी प्रश्न सबसे पहले कि क्लोरोफार्म का उपयोग कहाँ होता है। बहुत अच्छी क्वेश्चन कि क्लोरोफार्म का उपयोग कहाँ होता है। मैं बता दूं, क्लोरोफार्म का उपयोग औद्योगिक विलायक के रूप में होता है। किसके रूप में होता है? औद्योगिक विलायक के रूप में, औद्योगिक विलायक के रूप में। किसके रूप में होता है? औद्योगिक विलायक के रूप में, ठीक है ना। तो किसके रूप में होता है? औद्योगिक विलायक के रूप में होता है। अच्छा, क्लोरोफॉर्म का अगर रासायनिक नाम देख लीजिए, C H C L three ये होता है, ठीक है ना, क्लोरोफॉर्म का। अब देखिए यहाँ पर लिखा है C H C L three, chloroform ऑक्सीकरण पर देता है, यानी क्या देता है? ऑक्सीकरण पर क्या देता है? फास्जीन गैस होता है ना, फास्जीन देता है। तो C H C L three यानी कि क्या हो गया, क्लोरोफॉर्म में जो है ऑक्सीकरण पर क्या देता है? फास्जीन देता है। अगला क्वेश्चन है, अब बहुविकल्पी खत्म, अब आपका आ गया अति लघु उत्तरीय, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। अति लघु उत्तरीय उत्तरीय प्रश्न में क्या है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न में क्या है, पहला क्वेश्चन आ जाता है क्लोरोफॉर्म को क्लोरोफार्म को गहरी रंगीन, गहरे रंगीन बोतलों में क्यों रखते हैं? बोतलों में क्यों रखते हैं? क्यों रखते हैं? क्लियर हुआ ना? क्लोरोफॉर्म को गहरी रंगीन बोतलों में क्यों रखते हैं? तो एकदम सिंपल समझिए। सबसे पहले यही समझ लो, जो क्लोरोफॉर्म को गहरी रंगीन बोतलों में क्यों रखते हैं, क्योंकि यह बहुत विषैली गैस होती है जो कि फास्जीन के रूप में बन जाता है। जैसे क्लोरोफॉर्म, जैसे क्लोरोफॉर्म है C H C L three, इसको हम प्रकाश की उपस्थिति में जब रखते हैं, यानी कि जब धूप उस पर लगता है, ठीक है, तो उसमें आपस में ऑक्सीकृत होकर ये एक अत्यंत विषैली गैस बना लेती है। कैसी गैस बना लेती है? विषैली गैस, और उसका नाम क्या हो जाता है? फास्जीन हो जाता है, ठीक है। अब लिख दो, यही लिखो, क्लोरोफार्म, क्लोरोफॉर्म प्रकाश की उपस्थिति, प्रकाश की उपस्थिति में वायुमंडलीय, क्या है? क्लोरोफार्म प्रकाश की उपस्थिति में वायुमंडलीय ऑक्सीजन, वायुमंडलीय ऑक्सीजन से ऑक्सीकृत होकर, से ऑक्सीकृत होकर अत्यंत विषैली गैस बनाती है, अत्यंत विषैली गैस बनाती है। क्लियर हुआ? क्या है क्लोरोफॉर्म? क्लोरोफॉर्म जो है, जैसे प्रकाश की उपस्थिति में उसको रखते हैं ना, तो बहुत, अ, अंदर अंदर गैस बना लेता है, विषैला गैस, गैस, ठीक है। और उसका नाम क्या हो जाता है? विषैला गैस बनाती है, और उसका नाम क्या है? फास्जीन, फास्जीन बनाता है, ऐसे लिख दो, फास्जीन बनाता है। फास्जीन का नाम देख लो, सी ओ सी एल टू बनाती है। क्या बना लेता है? सी ओ सी एल टू। अब इसका देख लेते हैं, स्ट्रक्चर देख लेते हैं। देखिए क्लोरोफॉर्म में क्या है? C H C L three, किसकी उपस्थिति में? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन हम ले लेते हैं, ऑक्सीजन है और क्लोरोफॉर्म है, दोनों के साथ साथ कहाँ पर रखा जाता है? प्रकाश की उपस्थिति में। प्रकाश की उपस्थिति में रखेंगे तो यहाँ से हमारा निकल रहा है C O C L two plus H C L, यानी कि हाइड्रोजन, सॉरी हाइड्रोजन क्लोराइड निकल रहा है। ये C O C L T C L two क्या है? फास्जीन हो गया। क्या चीज़ है? फास्जीन हो गया। I hope समझ में जरूर आया होगा यार। फास्जीन है, ये हाइड्रोजन क्लोराइड है, और यहाँ पर क्या आपका C H C L three chloroform. फिर से सुन लो, क्लोरोफॉर्म को गहरे रंगीन बोतल में क्यों रखते हैं कि क्या बना लेता है? क्योंकि यह बहुत विषैली गैस होती है और यह प्रकाश की उपस्थिति में फास्जीन गैस बना लेता है। समझ में आ गया कि प्रकाश की उपस्थिति में फास्जीन गैस बनाता है, बहुत विषैली होती है। I hope समझ में जरूर आया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन तुरंत देखते हैं। ऊर्जा अभिक्रिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो डायरेक्ट मैं रिएक्शन बता रहा हूँ। और जैसे अगर आप अलग से जाके देखेंगे ऊर्जा अभिक्रिया क्या है ना, बाय Atul study centre डालेंगे ना, तो उसके विस्तार से कम से कम छः सात मिनट का वीडियो है, और इसमें आपको दो तीन मिनट में बताने वाला हूँ।
इसमें डायरेक्ट रिएक्शन करके आपको दिखा दूंगा, थोड़ा समझा दूंगा। और उसमें क्या है कि बताता हूँ कि C S C L three रखते हैं तो क्या होता है, अगर नहीं रखते हैं तो क्या होता है, अगर दूसरा कुछ रख देंगे तो क्या होगा, इस प्रकार से उसमें बताया हूँ। और इसमें बाकी ऐसे नहीं बताया हूँ। ऊर्जा अपक्रिया क्या है, देखिए इसमें लिखेंगे थोड़ा सा, जब लिखो थोड़ा, जब एल्किल, अभी मैं समझाता हूँ आपको, जब एल्किल हैलाइड की, जब एल्किल हैलाइड की शुष्क ईथर, शुष्क ईथर की क्या है, जब एल्किल हैलाइड की शुष्क ईथर की उपस्थिति में, उपस्थिति में सोडियम, क्या चीज़, सोडियम, सोडियम क्या होता है, सोडियम एन ए, ठीक है, सोडियम से क्रिया कराई जाती है, से क्रिया कराई जाती है, किससे क्रिया कराया जाता है, सोडियम से क्रिया कराया जाता है तो एल्केन बनता है, तो एल्केन बनता है। अब देख लेते हैं इसको बनाकर। जब एल्किल हैलाइड की शुष्क ईथर, यानी कि अगर देखें इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से रहे, टू आर एक्स। अब इसको आपको समझा तो सकता नहीं, क्यों, क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो करने वाला नहीं हूँ। किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में, ठीक है। लिंक आपको एक डिस्क्रिप्शन मिलेगा, देख लेना, और ये पीडीएफ के साथ है इसका मिलेगा, तो आप इसको भी आप देख लेना। Two R X two N A, शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्या हमारा बन रहा है, एल्केन बन रहा है, plus two N A X. अब इसको रख देते हैं। देखिए आर की जगह पर क्या रखेंगे, आर एल्किल समूह होता है, आर कौन सा समूह होता है, एल्किल समूह होता है, और एक्स हाइलाइट होता है। जैसे इसकी जगह पर हम क्लोरीन, ब्रोमाइड, फेरस कुछ भी रख सकते हैं, और आर की जगह पे मेथिल, एथिल, प्रोपिल ये सब रख दे सकते हैं ना, तो हम रख देते हैं मेथिल ही। तो two C S three X की जगह पर मैं आई रख देता हूँ या सी एल रख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। प्लस टू एन ए शुष्क ईथर है तो इसकी उपस्थिति में रहेगा ये शुष्क ईथर। पीडीएफ आपको नीचे मिल जाएगा, अगर नहीं रहेगा तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं डाल दूंगा बाद में अगर भूल गया रहूँगा तो। अब देखिए यहाँ से दो C S three C S three है, यानी क्या बन गया आपका, एथेन बन गया, C S three C S three. Ethane कैसे, आप इसको लिखना चाहे तो सी टू एच फाइव लिख सकते हैं, सी एच थ्री, ठीक है, सिक्स सॉरी, ठीक है। ये क्या आपका बन गया, एथेन बन गया। क्या बन गया, एथेन बन गया। अब देखिए यहाँ पर क्या आपके पास बच रहा है, plus N A C L sodium chloride, N A C L, लेकिन टू टू है ना, तो यहाँ पर टू लगा दो, ठीक है ना, समझ में आया। बस ये वुर्ट्ज अपक्रिया आपको भी समझ में आ गया, यानी कि अति लघुत्तरीय और बहुविकल्पी दोनों मैंने कंप्लीट करा दिया। अब आपकी बारी किसकी आ जाती है, लघु उत्तरीय। चलो अगले पेज में देखते हैं। अब क्या आ गया आपका लघु उत्तरीय प्रश्न, इसमें इंपॉर्टेंट है, पहला लिखिए इसमें राइमर टीमन अपक्रिया, राइमन टीमन अभिक्रिया, ठीक है ना। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है ना। अब राइमन टीमन ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको मैं पहले लिख देता हूँ थोड़ा, तो आपको समझाऊंगा तो आपको बेटर समझ में आएगा। जैसे फिनाल की क्रिया लिखो, फिनाल की क्रिया, फिनाल की क्रिया जलीय के ओ एच किससे कराने पर, के ओ एच, के ओ एच क्या होता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड क्या चीज़ है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। फिनाल की क्रिया जलीय के ओ एच से कराने पर अथवा sodium hydroxide, sodium hydroxide, sodium hydroxide यानी कि क्या हो गया आपका N A O H, sodium hydroxide तो यही है ना, एन ए ओ एच की उपस्थिति में, की उपस्थिति में किसके, एन ए ओ एच की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म से कराई जाती है। किससे कराई जाती है भाई, क्लोरोफॉर्म से कराई जाती है। जब कराई जाती है तो हमारा क्या बनता है, तो सेलिसिल्डिहाइड बनता है, सैलिसिल्डिहाइड, सैलिसिल्डिहाइड प्राप्त होता है या बनता है, ठीक है ना। फिनाल की क्रिया जब के ओ एच से कराएंगे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से तो हमारा क्या बनता है, सोडियम, या बनता नहीं, सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में कराएंगे तो हमारा सेलिसिल्डिहाइड बनता है। और इसी अभिक्रिया को क्या कहते हैं, इस अभिक्रिया को राइमर टीमन अभिक्रिया कहते हैं, टीमन अभिक्रिया कहते हैं, अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं, राइमन टीमन अभिक्रिया। इसका रिएक्शन देख लेते हैं। पहले क्या आ रहा है, फिनाल, तो फिनाल बना लो फटाफट, ओ एच, ये आपका क्या हो गया, फिनाल हो गया, ठीक है, फिनाल बन गया। प्लस क्लोरोफॉर्म C H C L three, ये आपका क्या है, क्लोरोफॉर्म लिखते चलो, ये फिनाल हो गया, क्लोरोफॉर्म है, plus sodium hydroxide N A O H से हमने करा दी है, ठीक है। इससे रिएक्शन कराएंगे तो हमारा क्या बन रहा है, आर्थोसैलिसिल्डिहाइड बन रहा है, आर्थोसैलिसिल्डिहाइड, सी एच ओ यहाँ ओ एच लिख लो, आर्थोसेलिसिल्डिहाइड, आर्थोसेलिसिल्डिहाइड बन रहा है। प्लस हमारे पास और क्या क्या निकल रहा है, यहाँ से एन ए निकलेगा और यहाँ से सी एल निकलेगा, प्लस क्या हो गया, एन ए सी एल हो गया, प्लस एच यहाँ पर टू लगाओ, टू एच टू ओ, यहाँ थ्री लगाओगे तो यहाँ पर क्या लगा दोगे, थ्री एन ए सी एल, तो यहाँ पर भी तीन लगा दो, सोडियम इतना हो गया एन ए ओ एच ना, समझ में आ गया ना। यहाँ पर क्या निकल गया आपका, जल निकल गया। अब इसके बाद भी रिएक्शन कराएंगे जब हम एच प्लस की उपस्थिति में, ठीक है, तो हमारा क्या बन रहा है, मेन जो आपका आ, क्या था यहाँ पर सेल्सिल्डिहाइड बन रहा है, यहाँ पर ओ एच निकला, यहाँ से C H O H plus है, ठीक। तो यहाँ से क्या निकल गया हमारा, सैलिसिल्डिहाइड निकल गया। I hope समझ में जरूर आया होगा। राइमन टीमन क्रिया बहुत टफ नहीं था, आसान था, बस यही थोड़ा याद कर लो कि फिनाइल क्रिया किससे कराते हैं, फिर किससे कराएंगे, मेरा क्या बन रहा है, मेन हमारा यही बन रहा है, याद, याद रखो सैलिसिल्डिहाइड बन रहा है, ठीक है ना। I hope समझ में आया होगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका डीडीटी पर अभिक्रिया पर टिप्पणी करें। और एक चीज़, यूपी बोर्ड में शायद ये हट चुका है, तो आप सब देख लीजिएगा, मैनेज कर लीजिएगा। और जितने भी क्वेश्चन है सारे यूपी बोर्ड के लिए है, अदर बोर्ड के लिए सारे हैं, ठीक है। और अदर बोर्ड के लिए डीडीटी रिएक्शन है, है ना। और एक बात, यूपी बोर्ड वाले देख लीजिएगा, अगर नहीं रहेगा तो मत पढ़िएगा, और शायद तो नहीं है, शायद, अ, सौ में नाइन्टी फाइव परसेंट मुझे चांस है नहीं है। देखिए डीडीटी रिएक्शन क्या होता है, इसका पूरा नाम पहले डाइक्लोरो डाईफेनिल ट्राइक्लोरोबेंजीन, इसका नाम क्या होता है लिखो,
है ना?
डाई डाइक्लोरो डाइक्लोरो डाईफेनिल क्या है, डाइक्लोरो डाईफेनिल ट्राइक्लोरोएथेन, ट्राई क्लोरो एथेन, समझ आ गया क्या है, डाइक्लोरो डाईफेनिल ट्राइक्लोरोएथेन। डीडीटी का पूरा नाम क्या है, डाइक्लोरो डाईफेनिल ट्राइक्लोरोएथेन है। क्लियर हुआ बात। अब देखिए इसका खोज कब हुआ था, इसका खोज हुआ था 1874 में, और किसने किया था, जोडलर ने किया था, है ना। अब इसका डायरेक्ट रिएक्शन बता देता हूँ, बस ज़्यादा नहीं। और एक चीज़ लिख दीजिएगा, डीडीटी जो रिएक्शन होता है ये रंगहीन होता है, ये कीटनाशक के रूप में उपयोग किया जाता है, विलायकों में विलेय होता है या पानी में अविलेय है, यानी कि नहीं मिल करता ना। अब देखिए बनाने की विधि, हेडिंग डालो बनाने की विधि, बनाने की विधि, बनाने की विधि में कैसे लिखेंगे ध्यान समझिएगा। जब लिख लो थोड़ा, जब क्लोरल, जब क्लोरल को सांद्र सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, उपस्थिति में क्या उस उपस्थिति में क्लोरोबेंजीन के साथ, क्लोरोबेंजीन के साथ, क्लोरोबेंजीन के साथ क्या करते हैं, संघनित करते हैं, संघनित करते हैं, उसे क्या कहते हैं, तो डीडीटी प्राप्त होता है। लिख दो, तो डीडीटी प्राप्त होता है। जब क्लोरल को सांद्र H two S O four की उपस्थिति में क्लोरोबेंजीन के साथ संघनित करते हैं तो डीडीटी प्राप्त होता है। क्लियर हुआ। अब जैसे सी सी एल थ्री क्लोरल ले लिया, अब इसका रिएक्शन हम किससे करा रहे हैं, सी एच ओ, यहाँ पर हाइड्रोजन जोड़ लीजिए, ठीक है, यहाँ पर रिएक्शन कराइए, ये क्या है आपका सी एल है। अब इसे क्या कहते हैं, ये कार्बन के प-, और एक बात, यहाँ ये कार्बन हो गया, ये भी कार्बन है, यहाँ पर भी कार्बन है, यहाँ पर भी कार्बन है, सभी कार्बन के पास क्या क्या है, हाइड्रोजन ज्वाइंट रहता है, पता है ना। अब अगर इसका पूरा नाम मैंने पूछ लिया तो क्या, क्या कहोगे, क्लोरोबेंजीन है, क्या है, क्लोरोबेंजीन है। तो यहाँ पर भी ऐसे बनेगा सेम रिएक्शन, ठीक है, यहाँ पर वो लगा दो, इसको जो गोला जरूर कर देना बीच में, वो नहीं है, गोला कर देना इसे, ठीक है। तो हम आ-, किसकी उपस्थिति में बना रहे हैं, H two S O four sulphuric अम्ल की उपस्थिति में बनाएंगे तो हमारा क्या बन रहा है, यहाँ से देखिए भाई हमारा जल निकला एच टू ओ, यानी कि हमारा जल निकला, ठीक, जल निकला प्लस क्या क्या बच रहा है, C L C L three, जैसे बना है सेम ऐसे स्ट्रक्चर हम कुछ बना देंगे। प्लस लिखने के बाद यहाँ से लिखिएगा, इसके बाद रही रहेगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए डायग्राम थोड़ा <laughs> मेरे बना दिया, प्लस सी सी एल थ्री, फिर यहाँ पर कार्बन हाइड्रोजन जोड़ दीजिए, तो हमारा क्या बन रहा है भैया, सेम ऐसे बनाओ ना जैसे आप बनाए हो, क्लोरोबेंजीन बन गया हमारा। सही में क्या जुड़ा है, हाइड्रोजन जुड़ा है, सी एल यहाँ से निकल गया। अब आप मिला लीजिएगा, सभी बराबर होंगे। किसके रूप में होता है, अभी जस्ट मैंने बताया था, कीटनाशक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, कीटनाशक कीट उट के मारने होने के लिए किया जाता है, ठीक है ना भैया, ठीक है ना, यही चीज़ है। ओके, अब देखिए डीडीटी रिएक्शन हो गया, ठीक है। देखिए देखो ये वाला कैसे रहेगा, क्लोरोबेंजीन बनाने वाली विधि। यह जो है एरिल हैलाइड, क्या एरिल हैलाइड के सर्वाधिक महत्वपूर्ण सदस्य है। किसका सदस्य है, एरिल हैलाइड। लिखो इसे, यह एरिल हैलाइड एरिल हैलाइड समूह का महत्वपूर्ण सदस्य है, महत्वपूर्ण सदस्य है। किसका सदस्य है? एरिल हैलाइड का, ठीक है ना। यह एरिल हैलाइड के महत्वपूर्ण सदस्य है तथा इस वर्ग, तथा इस वर्ग के सभी यौगिकों, सभी यौगिकों का प्रतिनिधित्व करता है, का प्रतिनिधित्व करता है, प्रतिनिधित्व करता है। क्लियर। अब ये क्या है? क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन का सूत्र देख लेते हैं क्या होता है, C six H five C L, ये आपका क्या है? क्लोरोबेंजीन है। क्या है? क्लोरोबेंजीन है। क्लियर, समझ में आया ना? क्लोरोबेंजीन हो गया। अब क्लोरोबेंजीन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ये आपका क्या हो गया, ये सिर्फ आपका बेंजीन हो गया, इसे सी एल लगा दो तो क्लोरोबेंजीन। या तो आप ऐसे भी बना सकते हो, बहुत लोग ऐसे बनाते हैं तो डरिएगा मत, ऐसे बना देते हैं क्लोरोबेंजीन, यहाँ पर सी एल लगा दो, ये भी क्लोरोबेंजीन है, ये भी क्लोरोबेंजीन है। अब देखिए इसकी प्रयोगशाला विधि लिख लेते हैं, फिर इसके भौतिक गुण और रासायनिक गुण, ठीक है, छोटा छोटा बता रहा हूँ। लिखो प्रयोगशाला विधि कि प्रयोगशाला में कैसे बनाते हैं, क्लियर है ना। तो प्रयोगशाला विधि में लिखेंगे कि प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन जो है का निर्माण 60 अंश या पर, लिखो अभी मैं समझाता हूँ बढ़िया से, लिखो इसको थोड़ा। प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन, प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन निर्माण 60 अंश सेल्सियस पर बेंजीन पर, पर बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, डाइएजोनियम क्लोराइड क्या है, प्रयोगशाला में जब क्लोरोबेंजीन निर्माण में 60 अंश सेल्सियस पर बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड को क्यूप्रस क्लोराइड को क्यूप्रस क्लोराइड, क्यूप्रस क्लोराइड, इसका नाम क्या है, C U C L, cuprous chloride, यही है ना, तथा H C L hydrogen chloride ना, एच सी एल के साथ गर्म करते हैं, मतलब दोनों में से एक चीज़ रहना चाहिए, ठीक है ना, साथ गर्म करते हैं, यही क्या होता है आपके ऐसे तब मतलब इतना प्रयोग करने के बाद आपका क्या आ जाता है, क्लोरोबेंजीन बन जाता है। जैसे लेते हैं C six H five N, ये आपका क्या हो गया, बेंजीन, लिख लो बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड, लिख लो इसका नाम है बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड, ठीक है ना। ये क्या हो गया आपका benzene diazonium chloride C six H five N. इसमें लगेगा triple bond, N plus, N plus देता है ना, सी एल क्या देता है, क्लोरा, सी एल क्या देता है आपका, माइनस देता है। तो किसके उपस्थिति में, सी यू सी एल की उपस्थिति में, या कह लीजिए एच सी एल की उपस्थिति में, दोनों में से एक रहना चाहिए। कितने अंश सेल्सियस पर, साठ अंश सेल्सियस पर। हमारा क्या क्या निकल के आ रहा है देखिए, C six H five C L, ये प्लस देता है, ये माइनस देता है, तो यहाँ से देखिए आपका एन टू निकल जाएगा। देखिए पहले यहाँ से सी सिक्स एच फाइव यहाँ से निकला और यहाँ से सी एल ले लेते हैं, तो C six H five C L plus यहाँ से एन, यहाँ से एन, एन एन क्या हो गया, एन टू एन हो जाएगा ना, एन टू। अब ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया क्लोरोबेंजीन हो गया, क्या हो गया, क्लोरोबेंजीन हो गया। क्लियर, क्लियर है ना, बस यही तो था। अब प्रयोगशाला विधि भी आपको आ गया, ठीक है, इतना लिख लेंगे। अब इसके बाद आपको भौतिक गुण लिखना है और रासायनिक गुण लिखना है। तो भौतिक गुण लिखिए, हेडिंग डालिए। भौतिक गुण में कम से कम तीन चार तो लिख ही देना है ना। भौतिक गुण में क्या रहेगा, यह जल में भारी द्रव है, जैसे यह जल से भारी द्रव है, यह जल से भारी द्रव है। यह क्या होता है, यह जल से भारी है होता है। और इसका क्वथनांक देख लेते हैं, इसका क्वथनांक इकसठ अंश सेल्सियस होता है। इसका क्वथनांक साठ है इकसठ ऐसे रहा था ना, साठ अंश सेल्सियस होता है। क्लियर। तीसरा लिख लेते हैं इसमें, यह रंगहीन है, यह रंगहीन है। एक और लिखोगे, लिख लो, यह रंगीन होता है। चौथा पॉइंट लिख लेते हैं कि यह वाष्प में रहने से, जिसे इसको आप सूंघेंगे ना बेहोश हो जाएंगे, तो इसको लिख सकते हैं कि इसके वाष्प में, इसके वाष्प में रहने से बेहोश, बेहोश हो जाते हैं, मतलब इसको सूंघेंगे ना तो बेहोश हो जाते हैं। क्लियर, ठीक है ना। चार लिख लेंगे, बहुत है भौतिक गुण। अब रासायनिक गुण दो लिख लेते हैं, ठीक है। तो रासायनिक गुण अगले पेज में चलो करते हैं। रासायनिक गुण में जैसे कई तरह से आप कर सकते हैं रासायनिक गुण का, तो मैं एक दो दो बता देता हूँ और आप कर लीजिएगा। जैसे मान लेते हैं एसु, एसीटोन से क्रिया करा लेते हैं, किससे, एसीटोन से क्रिया, एसीटोन से क्रिया करेंगे तो हमारा क्या क्या बन के आ रहा है, ध्यान से देखिएगा। एसीटोन से तो सबसे पहले मैं एसीटोन ले लेता हूँ। तो इस एसीटोन का क्या होता है, C H three C H three और double bond O, clear, plus अब क्या लेते हैं क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म को आप लिख सकते हो सी सी एल थ्री, एच होता है ना, तो यहाँ पर एच हम लिख देते हैं। क्यों? क्योंकि अभी जो मैं रिएक्शन करूँगा तो मेरा अच्छे से सेट बैठेगा, कैसे भी मैं समझा रहा हूँ आपको। देखिए ठीक है ना, ये समझ में आया? ये आपका क्या हो गया, क्लोरोफार्म है, लिख लो ये क्लोरोफार्म हो गया, क्लियर। क्लोरोफार्म का भी मैंने आपको बताया था क्या होता है, C H C L three, C H C L three. H को मैंने क्यों आगे किया अभी मैं बता रहा हूँ क्यों किया। अब यहाँ से बना रहे हैं, हमारा क्या निकल रहा है, C H three, C H three दो और लगा है तो लगा दो C H three, C H three निकल गया ना। अब देखिए यहाँ से निकल रहा है हमारा C C L three, C C L three और क्या बन रहा है, सी एच थ्री निकल रहा है, यानी कि हमारा क्या बन गया, क्लोरी, क्लोरीटोन। क्या बन गया हमारा, क्लोरीटोन है ये, क्लियर। एक और करा देते हैं, बस दो करा देंगे तो बहुत हो जाएगा इतना, क्योंकि इतना बड़ा लिखोगे ना पूरा नंबर देंगे। आगे हम क्लोरीन से करा देते हैं। क्लोरीन से जब क्रिया कराएंगे तो हमारा क्या बन के आ रहा है, ध्यान समझिएगा। पहले हम लेते हैं C H C L three, यानी कि क्या क्लोरोफॉर्म ले लिए, plus C L two, chlorine से क्रिया करा रहे हैं, हमारा क्या निकल रहा है, देखिए ध्यान समझिएगा, C C L four plus H C L, hydrogen chloride निकल के आ गया है ना। ये आपका क्या हो गया, ये है कार्बन टेट्राक्लोराइड। ये क्या है आपका, carbon tetra chloride. I hope समझ में जरूर आया होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद।